राधा कृष्ण की कहानी में आपने देखा कि कैसे दुर्योधर ने युदिश्टर के साथ नाइन साफी करके उसका राज्यपाच सब कुछ अपने नाम कर लिया और दाउफ पर अब लगेगी द्रौपती उसकुल की प्रतिष्टा उसकुल की इज़त जिसके बारे में पाच पांचु पांडव किसी से बात करना भी पसंद नहीं करते यहां पर आप देखेंगे कि सब कुछ हार जाने के बाद रौपती को दाउफ पर लगाने की बात चलती है और यहां दुर्योधन के दाउफ पर लगाने की मांग को देखकर पहले तो पांचु पांडव बहुत ज सवा में घसीर का लाया जाएगा द्रौपदी बहुत ज़्यादा रोएगी चिलाएगी और भरी सवा में उसका अपमान होता देख पांचों पांडव की निगाहें शर्म से जुग जाएगे जैसे ही राधा रानी ड्रौपदी का यह हाल देखती है गिलाचारी देखती है उन और ये सब कुछ देख कर आधाराणी श्री क्रिश्न को आदेश देंगे और कहेंगी कि जाओ क्रिशन जाकर द्रौपती की मदद करो, वो द्रौपती जो तुम है अतूट चाहती है तुमपर अतूट विश्वास करती है, द्रौपती को मदद मांगता देख श्री कृष्ण का मन भी पिगलेगा और उनकी आँखों से अश्व भी निकलेंगे द्रौपती एक तरफ तो हाथ जोड़ कर श्री कृष्ण के नाम का जाब करेगी और कहेगी कि कहां है आप सखा मुझे आप क्या आवश्यक्ता है श्री कृष्ण मेरी मदद करें सका आप कहां है द्रौपती के ये पुकार सुनका यहाँ श्री कृष्ण भव्य अफ्तार में प्रकट होंगे और वो द्रौपती को उस हाथ में बंधी कत्तर के बदले उसे वो साड़ी प्रदान करेंगे जिससे उसका तंठक पाएगा और भरी सवा में उसकी इज़त रह जाएगी याद हो आपको कि द्रौपती ने जो श्री कृष्ण के जख्मों पर अपना एक रुमाल बांदा था उसी के बदले श्री कृष्ण यहाँ पर द्रौपती को इतनी साड़ी दे देंगे कि जिसे खीशते खीशते दुसाशन का बुरा हाल हो जाएगा उसके बाद एक एक करके सारे कौरफ कोशिश करेंगे द्रौपती की भरी सवा में इज़त उच्छालने की लेकिन कुछ भी नहीं हो कृष्ण फाइनली द्रौपती को बचा लेंगे और उसके बाद क्या होगा या आपको बताएंगे अपनियां के रिपोर्च में